Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम अनुपात वाले प्रश्न। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, पूरा वीडियो देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, ये बात मैं आपको बता रहा हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक सौ सत्रह रुपये को ए, बी तथा सी में एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार के अनुपात में बांटने की अपेक्षा त्रुटिवश, त्रुटिवश का मतलब गलती से दो तीन चार के अनुपात में बांटने पर किसको लाभ होगा। भाई बांटना था हमको इस अनुपात में और गलती से बांट दिया इस अनुपात में, तो किसको लाभ होगा, किसको फायदा होगा, ये पूछ रहा है। तीन व्यक्ति आपके पास ए, बी और सी, तीनों का अनुपात हमें दे रखा है एक बट्टा दो अनुपात एक बट्टा तीन अनुपात एक बट्टा चार। अब मैं आपको एक जरूरी बात बताता हूं, कभी भी आपको अनुपात इस तरीके से बटे की फॉर्म में दे रखा है तो वो गलत है। अनुपात कभी भी बटे की फॉर्म में नहीं होता है। अगर आपको दे रखा है तो वो गलत है, उसे सही कीजिए। सही कैसे करेंगे हम आपको बता रहे हैं। जो नीचे वाली संख्या उनका एलसीएम ले लो, तो दो, तीन और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह। दो से बारह काटेंगे छह बार में कटेगा, छह कमल पे एक से करेंगे छह रहेगा। तीन से बारह काटेंगे चार बार में कटेगा, चार कमल पे एक से करेंगे चार। चार से बारह काटेंगे तीन बार में कटेगा, तीन कमल पे एक से करेंगे तीन। तो अनुपात कितना आ गया, छह अनुपात चार अनुपात तीन। ये अब सही अनुपात निकल के आया है। ठीक है, रुपए कितने हैं भाई, एक सौ सत्रह रुपए हैं, एक सौ सत्रह रुपए। अब देखिए आपके पास रुपए का योग दे रखा है एक सौ सत्रह, तो अनुपात का भी योग कर लो, छह और चार दस और तीन तेरह। तो इस अनु रुपए के योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर देंगे, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह होता है, नौ बार में कटेगा। अब नौ का मल्टीप्लाई छह में कर दो, नौ छिक्के चौवन, नौ चौके छत्तीस, नौ त्रिका सत्ताईस। सभी का हमने निकाल लिया, किसको कितने रुपए मिलेंगे, एक सौ सत्रह में से किसको कितने रुपए मिलेंगे ये हमने पता कर लिया। अब ये अनुपात हमारा कौन सा है, बटे वाला अभी हमने सॉल्व किया है, लेकिन हमने गलती से इस अनुपात में पैसे बांट दिए। किस अनुपात में, दो अनुपाते तीन अनुपाते चार के अनुपात में बांट दिए हैं। कितने रुपए बांट दिए हैं, एक सौ सत्रह रुपए। किस अनुपात में, इस अनुपात में रुपए का योग एक सौ सत्रह है, तो यहां पर भी अनुपात का योग कर लो, चार और तीन सात और दो नौ, नौ से काटेंगे एक सौ सत्रह को तेरह बार में कटेगा, तो तेरह दूने का कितना आएगा भाई, छब्बीस, तेरह त्रिक का उनतालीस और तेरह चौक का बावन। ठीक है, इस अनुपात में बांटने थे जबकि गलती से बांट दिए इस अनुपात में, तो किसको लाभ होगा, ए का अनुपात यहां पर इतना है और ए का अनुपात यहां इतना है, ए की राशि यहां चौवन है और ए की राशि हमने यहां पर निकाल ली कितनी है, छब्बीस। भैया चौवन मिलने चाहिए थे, मिले कितने, छब्बीस, तो लाभ हुआ कि हानि, हानि हो गई कितने की, अट्ठाईस की। ये तो अट्ठाईस रुपये कम और मिले हैं। बी का देखिए, बी को यहाँ छत्तीस मिले हैं और बी को यहाँ उनतालीस मिले हैं, तो बी को फायदा हो रहा है तीन रुपये का।
सी का चेक करें, सी को यहाँ सत्ताईस मिलने थे और कितने मिल गए? चौवन। कितने का फायदा हो गया भाई? पच्चीस का फायदा हो रहा है। देखिए सत्ताईस से चौवन हो रहा है तो आप निकाल लीजिए कितने का फायदा है। चौवन में से मैं सत्ताईस यहाँ घटा के देख लूँगा, चौवन में से सत्ताईस घटा के देख लूँगा तो चौदह में से सात जाएगा आठ, चार में दो जाएगा दो, अट्ठाईस का, अट्ठाईस का फायदा हो रहा है दोस्तों, चौबीस पच्चीस का नहीं अट्ठाईस का। तो यहाँ पर देख लीजिए सीधा सीधा आप पूछ रहा है किसको लाभ होगा, केवल ए को, भाई केवल ए को नहीं हो रहा है, ए को तो नुकसान हो रहा है, गलत। केवल बी को, भाई केवल बी को लाभ हो रहा है, नहीं तो बी और सी दोनों को हो रहा है। भाई बी को हो रहा है तीन रुपये का लाभ और सी को हो रहा है अट्ठाईस रुपये का लाभ, तो बी तथा सी ये सही आ जाएगा। केवल बी को ये भी गलत, केवल सी को ये भी गलत। भाई बी और सी दोनों को फायदा हो रहा है ना, बी को तीन रुपये का फायदा हो रहा है, सी को अट्ठाईस रुपये का फायदा हो रहा है, या सही से लिख देते हैं अट्ठाईस का, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गया है, किसी को भी इस प्रश्न में अब कोई समस्या नहीं होगी, जबकि ये प्रश्न बहुत लोगों को कंफ्यूजन करता है, ठीक है। तो आज के बाद कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, प्रश्न को हमेशा सही करना है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन संख्याएं तीन अनुपाते चार अनुपाते पाँच के अनुपात में हैं। पहली संख्या तथा तीसरी संख्या का योग दूसरी से बावन अधिक है, सबसे बड़ी संख्या क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तीन संख्याएं आपके पास, तो मैं तीनों को अलग अलग नाम दे दूं, जैसे पहले को ए, दूसरी संख्या को बी और तीसरी संख्या को मैं सी नाम दे दूं। तो तीनों को मैंने नाम दे दिया अपनी तरफ से, ये तीन संख्या है ए बी सी। तीनों का अनुपात कितना है? तीन अनुपाते चार अनुपाते पाँच ये दे रखा है। अब कह रहा है कि पहली संख्या तथा तीसरी संख्या का योग दूसरी से बावन अधिक है। भाई पहली संख्या और तीसरी संख्या का जो योग है कर लीजिए, कितना हो जाएगा योग? आठ। कह रहा है कि दूसरी से बावन अधिक है और यहां पर अनुपात में दूसरी संख्या से कितना अधिक है? ये आठ, चार अधिक है। समझ में आ रही है बात, क्लियर है? कह रहा है कि पहली संख्या तथा तीसरी संख्या का जो योग है, पहली संख्या और तीसरी संख्या का योग दूसरी से बावन अधिक है, अनुपात में कितना अधिक है भाई? चार। अनुपात में कितना अधिक है? चार अधिक है। और यहां पर संख्या में कितना अधिक है? बावन अधिक है। तो एक का मान भाई चार का मान बावन के बराबर है, तो एक का मान कितने के बराबर होगा? एक का मान निकाल लीजिए, चार से मैं डिवाइड कर दूंगा, कितनी बार में जाएगा? चार एक कम चार, चार त्रिक का बारह, तेरह बार में जाएगा। तो एक का मान कितने के बराबर? बारह के, तेरह के बराबर हो जाएगा। तो आपसे पूछ क्या रहा है? आपसे पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या क्या है। तो जो अनुपात में सबसे बड़ा होगा सबसे बड़ी संख्या वही होगी। सबसे बड़ा अनुपात में है पाँच, मतलब सी संख्या सबसे बड़ी है। तो तेरह का मतलब पाँच से कर दो, तेरह पंजे पैंसठ हो जाएगा।
ठीक है, पैंसठ सबसे बड़ी संख्या है जो कि पहले ऑप्शन में दे रखा है सही आंसर। सभी को प्रश्न आ गया। जब आपको पहली संख्या तीसरी संख्या का जो योग है वो दूसरी से कितना अधिक है, बावन। पहले अनुपात में देख लो कितना अधिक है, आपने देखा अनुपात में तो चार अधिक है और संख्या में बावन, तो चार बावन के बराबर, तो एक तेरह के बराबर, एक तेरह के बराबर, तो पाँच पैंसठ के बराबर। क्लियर दोस्तों सभी को प्रश्न। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दूध और पानी के 42 लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपाते दो है। इस मिश्रण में तीन लीटर पानी और डाल दिया जाए तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात है। दूध और पानी का अनुपात देखिए यहां पर बात कर रहा है दूध और पानी की, ठीक है। जो टोटल मिश्रण है दूध और पानी का वो कितना है भाई, बयालीस लीटर है, ठीक है। और दूध और पानी का जो अनुपात है वो कितना है, पांच अनुपात है दो, पांच अनुपात दो है। योग दे रखा है बयालीस का, तो अनुपात का भी योग कर लो, पांच और दो सात। इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर देंगे, सात छह बयालीस, छह बार में जाएगा। छह कमल पे पांच से करेंगे, छह पच्चीस तीस, छह कमल पे दो से करेंगे, छह दूने का बारह। इसका मतलब इस बयालीस लीटर के मिश्रण में तीस लीटर तो दूध है आपका और बारह लीटर पानी है, तो तीस और बारह बयालीस ही तो हो जाएगा। तो आपको ये पता चल गया कि दूध कितना है और पानी। अब यहां पर कह रहा है इस मिश्रण में तीन लीटर पानी और डाल दिया जाए, पानी पहले से कितना है बारह, इसमें अगर हम तीन लीटर पानी और डाल दिया जाए तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना होगा। भाई दूध की मात्रा तो तीस ही है तो तीस ही रहेगी। तीन लीटर हमने पानी मिलाया है, जबकि पानी पहले से बारह था, तीन और मिला दिया तो पंद्रह हो गया। अब इनका अनुपात पूछ रहा है तो कटा लीजिए भाई, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूने के तीस, तो दो अनुपात एक आपका सही आंसर है। दो अनुपात एक दे रखा है बी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक बीस लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात एक है, इस मिश्रण में कितना दूध और मिलाया जाए कि नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात एक हो जाए। इन प्रश्नों के लिए मैंने पहले भी ट्रिक बताई है, लेकिन आज जो तरीका बता रहा हूं डायरेक्ट वाला बता रहा हूं, ठीक है, कोई ट्रिक नहीं, जादुई ट्रिक है, डायरेक्ट करेंगे आंसर। आपको कह रहा है दूध और पानी की बात कर रहा है, टोटल मिश्रण बीस लीटर का है, ठीक है, इनका अनुपात दे रखा है दूध और पानी का तीन अनुपात एक, भाई तीन अनुपात एक, तो आपके पास जो मिश्रण है टोटल उसका योग बीस है, तो अनुपात का भी योग कर लो, तीन और एक चार, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड करेंगे, पांच बार जाएगा तो पांच कमल पे तीन से कर दो, पांच तिरिक का पंद्रह, पांच एकम पांच। टोटल मिश्रण बीस लीटर का था जिसमें से पंद्रह लीटर दूध है, पांच लीटर पानी है। इतना क्लियर हुआ।
अब कह रहा है कि इस मिश्रण में कितना दूध और मिलाया जाए कि नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात एक हो जाए। भाई कितना दूध हम और मिलाएं जिससे कि अनुपात चार अनुपात एक हो जाए। कितना हो जाए अनुपात, यहां पर मैं लिख लेता हूं चार अनुपात एक हो जाए। ठीक है, अब देखिए ऑप्शन से करेंगे। अगर मैं छह लीटर दूध और मिलाऊंगा, मान लीजिए छह लीटर दूध और मिलाऊंगा तो कितना हो जाएगा इक्कीस। इक्कीस को मैं कटाऊंगा तो पाँच एकम पाँच, पाँच से इक्कीस नहीं करता तो ये गलत। छह लीटर आठ लीटर मिलाइए, पंद्रह में आठ जोड़ेंगे तेईस, तेईस भी नहीं कटेगा पाँच से तो ये भी गलत। अब आप कहेंगे पाँच से ही क्यों काटना है, मैं बता रहा हूं क्यों काटना है। पाँच से इसलिए काटना है, पाँच से काटेंगे तभी तो अनुपात एक आएगा, पाँच एकम पाँच, इसलिए। अगर मैं पंद्रह में पाँच लीटर जोड़ लूँ दूध तो बीस हो जाएगा। कितना हो गया भाई, पाँच जोड़ने पर यह हो गया बीस, और पानी हमारा पाँच ही है तो पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस, तो चार अनुपात एक इस तरीके से होगा। गो थ्रू ऑप्शन हमने प्रश्न को सॉल्व किया है। पाँच लीटर दूध मिलाना है, पूछ रहा था कितना दूध और मिलाया जाए, भाई पाँच लीटर दूध और मिलाना है, सी ऑप्शन सही हो गया। मैंने पहले बताया था कोई ट्रिक नहीं बताऊंगा, गो थ्रू ऑप्शन किया है हमने, सही आंसर आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन कारों द्वारा एक दो तीन के अनुपात में दूरी तय की गई, यदि यात्रा के समय का अनुपात तीन दो एक हो तो उनकी चालों का अनुपात क्या है। चाल का अनुपात पूछ रहा है दोस्तों। मैं ये प्रश्न नहीं कराऊंगा, मैंने डिसाइड किया है कि ये प्रश्न आपको होमवर्क के लिए देना है, ये प्रश्न आपको होमवर्क के लिए देना है। मैंने इतनी जगह इसलिए खाली छोड़ी है, अगर आप इस प्रश्न को ना कर पाएँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं इस प्रश्न को यहीं करा दूंगा अगले वीडियो में, लेकिन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वैसे तो ये प्रश्न इतना मुश्किल है नहीं जो आप नहीं कर पाएँ, इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है, आप कर पाएंगे। होमवर्क के लिए इसीलिए दिया है, अगर नहीं भी कर पाए तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं बता दूंगा इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। पहले अपना अपना आंसर कमेंट कीजिए, क्या आपका आंसर आ रहा है, ठीक है दोस्तों। वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो पाए, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।